Hello ladies and gentleman, स्वागत है आप सभी का Cric Crak स्टूडियो से। आ गए हम एक बार फिर आपके बीच में वर्ल्ड कप की शुरुआत लेके। जी हाँ, वर्ल्ड कप महामुकाबलों की शुरुआत हो रही है। हालांकि ये प्रॉपर लीग मैचेस नहीं कहूंगा, लेकिन हाँ ये भी इंपॉर्टेंट मैचेस कहीं ना कहीं होने वाले हैं कुछ उन टीमों के लिए जो कि अपने आप को क्वालिफाई कराने में कामयाब नहीं हो पाए थे। उसी बारे में चर्चा करने के लिए आज एक बार फिर हाजिर है और मेरे साथ स्टूडियो में जुड़ चुके हैं चंदन भाई। Very good evening to you Chandan भाई।
जी बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो यहाँ पर रहे हुए और of course T20 world cup की हो रही है शुरुआत, तो आप कह सकते हैं यार कि T20 world cup का शुरू होने जा रहा है वर्ल्ड वार। एक एक टीम हो गई है अब तैयार, आप भी हमारे साथ बने रहिएगा क्योंकि आपको मिलेगा Cric Crak बार बार, आपको मिलेगा Cric Crak बार बार।
वाह वाह क्या बात है। On that note straight forward चर्चा को आगे बढ़ाते हैं और आपको लेके चलते हैं कुछ मैचेस के बारे में बताते हैं और इस मैच के बारे में खास तौर पे इंफॉर्मेशन देते हैं। आपको बता दूं कि ये जो मुकाबला है ये चार टीमों के बीच में पहला ग्रुप ए का मुकाबले होने हैं, जिसमें श्रीलंका, नमीबिया, नीदरलैंड और यूएई आमने सामने होंगे और इसमें से एक टीम जो है वो कहीं ना कहीं आगे जाएगी।
जी हाँ, तो ये पहला मुकाबला है, जैसा कि आप जानते हैं यार ये क्वालिफायर मुकाबला जो है, पहला मुकाबला श्रीलंका और नमीबिया आमने सामने होगी। और आपको बता दूं कि यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि इस ग्रुप से भी दो टीमें जाएंगी आगे।
जी बिल्कुल, इंपॉर्टेंट मुकाबला श्रीलंका वर्सेस नमीबिया का। स्टेडियम की अगर बात करूं तो सीमोन स्टेडियम जीलोंग में ये मुकाबला खेला जाएगा और वेदर जो है वो थोड़ा सा पार्टली क्लाउडी है, क्योंकि ये तो ऑस्ट्रेलिया का इस समय वेदर चल ही रहा है, तो आपको नॉर्मल आदत पड़ जाएगी पार्टली क्लाउडी और हल्की हल्की बारिश सुनने की।
जी चलिए बाउंड्री डायमेंशंस के बारे में आपको बता दूं यार, यहाँ पे जो है बाउंड्रीज थोड़ी सी बड़ी ज़रूर हैं और ऑस्ट्रेलिया की बाउंड्रीज तो बड़े होते ही हैं, लेकिन बिल्कुल यहाँ पर उम्मीद अगर आपके पास पावर है तो ऑफकोर्स वो तो आगे आप कितनी भी बड़ी बाउंड्रीज को भेज सकते हैं। बहरहाल स्टेट में छिहत्तर मीटर और लेग साइड में भी यहाँ पर लगभग अठहत्तर मीटर और ऑफ साइड की बाउंड्रीज भी लगभग छिहत्तर मीटर की नज़र आ रही हैं।
तो ये तो था कुछ ग्राउंड इंफॉर्मेशन के बारे में। आपको बता देता हूं पिछले कुछ मुकाबलों का हाल। नमीबिया और श्रीलंका के बीच में अब तक एक ही मुकाबला खेला गया है, जो कि पिछले साल वर्ल्ड कप Qualifier में खेला गया था और उसमें श्रीलंका ने नमीबिया को बहुत आराम से हरा दिया था। और आज जो अगला मुकाबला है वो भी बिल्कुल इन दोनों के बीच में ही खेला जाएगा। और on that note straight forward चलते हैं प्रेडिक्टेड इलेवन की तरफ।
जी हाँ, तो बिल्कुल सही बात कही यहाँ पर आ, कि एक ही मुकाबला हुआ है और वो श्रीलंका ने जीता था। और आपको बता दूं कि इस मैदान पे भी एक ही मुकाबला हुआ है जो कि यहाँ पे जो है आ, कहीं ना कहीं वहाँ पे स्कोर जो है वो लगभग 173 का बना था, तो एट एन एवरेज स्कोर आप जो है 170 के करीब मान सकते हैं। चलिए बिना वक्त को ज़ाया किए सीधे चलते हैं यहाँ पर ऑफकोर्स श्रीलंका की प्रोबेबल इलेवन की तरफ, जहां पर आपको ओपन करते हुए नजर आते हैं प्रथम निशंका, kusal mendis, शायद सबसे रिलायबल जोड़ी, कहीं ना कहीं सबसे बढ़िया जोड़ी नजर आ रही है। और ये जोड़ी जो है वो एशिया कप में काफ़ी कमाल की यहाँ पे परफॉर्मेंस देती हुई नजर आई थी, जिस कारण से एशिया कप भी जीतने में ये सफल रहे थे। इनकी जो आप कह सकते हैं कि कॉन्फिडेंस वो काफ़ी हाई है और टॉप ऑर्डर की ये दोनों बल्लेबाज काफ़ी बढ़िया कर सकते हैं। धनंजय डी सिल्वा के बारे में थोड़ा सा बात करना चाहूँगा और इनके बारे में इसलिए बात करना चाहूँगा because अगर आ, मैं बात करूं यहाँ पर श्रीलंका के मैनेजमेंट की, तो ये जो है वो कहीं ना कहीं इनका रिप्लेसमेंट चरित असलंका में ढूंढ रहे थे, उनको बहुत सारे मौके दिए गए। एशिया कप में भी हमने देखा कि मैच दर मैच खिलाया गया, लेकिन उन, उनसे परफॉर्मेंस आई नहीं, तो फिर यहाँ पर अपने पुराने खिलाड़ी, अपने एक्सपीरियंस खिलाड़ी धनंजय डिसिल्वा के पास वापस जाना पड़ा श्रीलंकाई टीम को, और अब उन पर यहाँ पर भरोसा करके वापस से नंबर तीन की भूमिका यहाँ पर दे रहे हैं। टेक्निकली साउंड बैट्समैन, एक्सपीरियंस के साथ काफी बढ़िया काम।
जी बिल्कुल, पथुम निसांका आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे kusal mendis के साथ। पथुम निसांका की बता दूं 30 की एवरेज से इन्होंने उनतीस मुकाबलों में लगभग 800 के करीब रन बनाए हैं। उसके अलावा kusal mendis का भी सिमिलर हाल है, 40 मुकाबले लगभग 800 के करीब रन इनके पास भी हैं और कहीं ना कहीं इन दोनों के अंदर क्षमता है अपनी टीम को टॉप पे ले जाने की। एशिया कप के अंदर खासतौर पर अगर बात करें तो अपनी टीम को बहुत ही अच्छी शुरुआत दिलाई थी। और जहां तक बात धनंजय डिसिल्वा की है, जैसे कि चंदन भाई ने कहा कि इनको इनकी रिप्लेसमेंट देखी जा रही थी, लेकिन अंत में टीम ने इन पर ही भरोसा दिखाया वापस, क्योंकि बहुत भरोसेमंद ये खिलाड़ी है। 24 मुकाबले लगभग 500 के करीब इनके पास रन्स हैं और इनके पास अच्छा एक्सपीरियंस भी है जो कि टीम को आगे की तरफ ले जा सकता है। इसके अलावा अगर आगे की तरफ चलें तो अगले खिलाड़ी हैं धनुष्का गुनातिलका। जी हाँ, इनके पास भी हुनर है और 45 मैचेस में लगभग 800 के करीब रन इन्होंने भी बनाए हैं और कहीं ना कहीं अपनी टीम को तेजी से आगे की तरफ लेके जाते हैं। अच्छा स्कोरिंग पैटर्न है इनके पास और खासतौर पर मिडिल ऑर्डर को संभालते हुए नजर आते हैं।
जी बिल्कुल, यहाँ पर मिडिल ऑर्डर को संभालते हैं। हालांकि इनका रोल अभी भी बहुत ज़्यादा डिफाइन मैं नहीं मानता, आ, क्योंकि यार एज अ ओपनर खेलते थे यहाँ पर कुछ समय पहले तक, लेकिन जिस तरीके से प्रथम निशंका और kusal mendis ने ओपनिंग की जिम्मेदारी संभाली, नो डाउट कि इनको नंबर चार पे आना पड़ा। और I think experience है, टेक्निकली साउंड बैट्समैन है, साथ में लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन, तो कहीं ना कहीं उनकी भी किरदार जो है बढ़ जाती है और नंबर चार पे अच्छे हैं। इसके अलावा भानुका राजपक्षे, मैं कहूँगा पिछले डेढ़ साल में सबसे ज़्यादा अगर कोई भरोसेमंद खिलाड़ी रहा है श्रीलंकाई टीम के लिए तो वो भानुका राजपक्षे है। टॉप स्कोरर थे एशिया कप में भी और फाइनल में भी पाकिस्तान के खिलाफ एशिया कप के जो है कमाल की पारी, सत्तर से ज़्यादा रनों की पारी इन्होंने खेली थी और बहुत भरोसेमंद फैंटेसी के नज़रिए से भी ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट पिक होंगे। भले नंबर पाँच पे आते हैं लेकिन काम आपके लिए पूरा पूरा करते हैं।
जी बिल्कुल, 26 मुकाबले 600 से ऊपर रन्स, 30 की औसत, मतलब आप इमेजिन कर लीजिए यार किस तरह के ये खिलाड़ी होंगे और आ, मतलब आपकी फैंटेसी टीम में चार चांद कहीं ना कहीं लगा सकते हैं। इसके बाद बारी आती है कप्तान दसुन शनाका की। चौहत्तर मुकाबले खेल चुके हैं अपनी टीम के लिए। I think अगर हम ओवरऑल टीम की तरफ देखेंगे ना तो शायद सबसे ज्यादा मुकाबले इन्होंने ही खेले होंगे। चौहत्तर मुकाबले खेल चुके हैं, 1200 से ऊपर रन बनाए। अब आप इमेजिन करिए इतना नीचे खेलने आते हैं, फिर भी एक अच्छी एवरेज इनके पास है, लगभग 25 से 30 की औसत के हिसाब से रन बना रहे हैं और इनके अंदर भी क्षमता है कि अगर अर्ली विकेट्स गिरती हैं तो एक अच्छी पार्टनरशिप बिल्डर कर सकते हैं और फिनिशिंग टच भी दे सकते हैं। लेकिन अगले खिलाड़ी की बात करूं तो अगले खिलाड़ी का नाम है वनिंदु हसरंगा।
देखिए जिस तरीके से बल्लेबाज में सबसे ज़्यादा भरोसेमंद ये, वैसे ही ऑलराउंडर में मैं कहूँगा वनिंदु हसरंगा। मैंने गेंदबाज नहीं कहा इन्हें इसलिए क्योंकि यार बल्लेबाजी में भी इनको आप हमेशा देखेंगे कि वो उतनी ही यहाँ पे परफॉर्मेंस देकर जाते हैं जितनी कि इनसे एक्सपेक्ट नहीं किया जाता। Because number सात पे आते हैं, कई बार इनको छः पर भी भेजा जाता है, लेकिन वहाँ पे आके हर मैच में रन बनाना आसान नहीं होता और ये बंदा वो कंसिस्टेंसी दिखाता है, जिस कारण से मुझे पर्सनली बहुत अच्छे लगते हैं। और गेंदबाजी के बारे में तो मतलब ये हो गया ना कि आप वनिंदु हसरंगा के बारे में बता रहे हो अगर कि कैसे गेंदबाज हैं, कैसे विकेट लेते हैं, तो वो सूरज पे रोशनी डालने वाली बात हो गई कि सूरज पे टॉर्च जाके जला रहे हो कि यार ये एक अच्छा गेंदबाज है, अच्छा प्रकाश फेंक
चलिए ये नहीं बताऊंगा कि कैसी गेंदबाजी करते हैं, बट हाँ आंकड़ा जरूर बताना चाहूंगा इनका। बयालीस मुकाबलों में लगभग पिछहत्तर विकेट्स इन्होंने निकाली हैं अपनी टीम के लिए। तो आप आप खुद ही इमेजिन कर लीजिए कि किस तरह की गेंदबाजी ये करते होंगे। साथ ही बल्लेबाजी में भी इन्होंने क्षमता दिखाई है, पैंतालीस मुकाबले और लगभग पांच सौ के करीब रन। वाह, what a player is. सात पर बैटिंग करने के लिए आओ और मतलब विकेट में डबल डबल का मामला है।
प्रत्यक्ष
बयालीस मुकाबले, पिछहत्तर विकेट्स और 500 के करीब run. He is an amazing player and a must pick player आपकी फैंटेसी टीम्स के लिए।
ऑफ कोर्स प्रत्यक्ष को प्रमाण की ज़रूरत नहीं है और ऑफ कोर्स ये इस टीम के लिए यही प्रत्यक्ष है, यही प्रमाण है।
क्या बात है
बहरहाल यहाँ पर चमिका करुणारत्ने बहुत अच्छे यहाँ पर ऑलराउंडर, हालांकि थोड़े से अंडररेटेड रहे हैं, इनको बहुत ज़्यादा वैल्यू नहीं मिलती, चाहे आप फैंटेसी के नज़रिए से देखें या फिर टीम में भी उनको वो रिस्पेक्ट नहीं मिलती, लेकिन I think बहुत ज़्यादा कंसिस्टेंट है जिस तरीके से गेंदबाजी करते हैं। साथ में इनको मैंने छक्के लगाते हुए भी देखा है, जब जब इनको मौका मिला तो बड़े बड़े छक्के भी लगा लेते हैं।
जी बिल्कुल, लोअर डाउन द ऑर्डर अगर आपको आखिरी कुछ ओवर्स में बड़े हिट्स की जरूरत हो तो आप याद कर सकते हैं चमिका करुणारत्ने को। तीस मुकाबले लगभग तीन सौ के करीब रन्स, तो क्षमता इनके पास भी है और उसके साथ साथ लगभग बीस के करीब विकेट्स भी निकाली हैं। तो अच्छे ऑलराउंडर्स हैं और ग्रैंड लीग पिक्स में आपकी टीम में शामिल हो सकते हैं।
जी बिल्कुल, दुष्मंता चमीरा के बारे में बात करूं, एशिया कप में बाहर चल रहे थे चोटिल होने के कारण और आ, अभी जो है यहाँ कहीं ना कहीं वार्म अप मैचेस में ज़रूर यहाँ पे नजर आए थे, लेकिन यस उनसे उम्मीद उम्मीद करूंगा कि वो वापस से अपने रंग में आए, बिकॉज अभी मुझे लगता है कि आ, मुझे पर्सनली तौर पर लगता है कि इनको दो तीन मैचेस चाहिए यहाँ पर कहीं ना कहीं दुष्मंता चमीरा। अदरवाइज आप लोगों को पता है यार कि कितने अच्छे गेंदबाज हैं, डेथ में भी गेंदबाजी करते हैं और श्रीलंका टीम के सबसे भरोसेमंद गेंदबाज। लेकिन उसके अलावा महीश तीक्षणा बहुत कंसिस्टेंट यहाँ पर जो है स्पिनर, लगातार यहाँ पर बढ़िया काम करते हुए नजर आते हैं। आपने जो है इनको देखा है सीएसके के लिए भी खेलते हुए, तो आपको इनके बारे में भी बताने की जरूरत नहीं कि यार काबिलियत तो इनमें भरी पड़ी है। बहरहाल दिलशान मधुशंका एशिया कप की ये खोज है, कंसिस्टेंट इनकी रोज है, तो यार कमाल की ये काम करके दिखाते हैं। वैसे राइम तुरंत बन गया, लेकिन अच्छी बात है यार। दिलशान मधुशंका पे भी आप भरोसा करेंगे बिकॉज तेज गेंदबाजी के अटैक में यहाँ पर कंसिस्टेंट नजर आते हैं। तो काफी बढ़िया यहाँ पर जो है प्रोबेबल इलेवन नजर आ रही है श्रीलंकाई टीम की, और कहीं ना कहीं ये श्रीलंकाई टीम जो है वो जरूर परेशान कर सकती है नमीबिया की टीम को। लेकिन नमीबिया की तरफ चले तो उनकी प्रेडिक्शन इलेवन जी
Namibia के पास जाने से पहले मैं यहाँ पे कुछ चार खिलाड़ियों के बारे में चर्चा करना चाहूंगा।
जी
मतलब चर्चा तो नहीं करूंगा, लेकिन हाँ, हमारे व्यूअर्स के लिए सजेशंस देना चाहूंगा। Top four picks from Sri Lankan team, नाम देना चाहूंगा kusal mendis नंबर वन, उसके अलावा धनुष्का गुनातिलका नंबर टू और वनिंदु हसरंगा नंबर थ्री, और उसके साथ साथ थोड़ा सा रिस्क मैं धनुष्का पे भी लेना चाहूंगा।
जी
आपका क्या ख्याल है?
मैं मैं दिलशान मधुशंका के साथ जाऊंगा, मुझे बड़े अच्छे लगते हैं पर्सनली तौर पे। और आप लोगों को याद होगा कि एशिया कप में लगातार मैंने इन पे भरोसा किया था, ऑफकोर्स हमारे सोर्स के दौरान भी, कि दिलशान मधुशंका, क्योंकि वो जो इनकी लाइन लेंथ होती है ना वो मुझे बड़ी पसंद आती है, जिससे के कारण इनको विकेट भी मिलता है और एक यंगस्टर है तो इनको पढ़ने में भी लोगों को थोड़ा समय लगेगा, सारे ही ओपोनेंट टीम्स के बल्लेबाजों को थोड़ा टाइम लगने वाला है।
चलिए ऑन दैट नोट, ये तो थी चर्चा श्रीलंका के बारे में। अब चलते हैं थोड़ा सा प्रेडिक्टेड इलेवन नमीबिया के बारे में, जो कि मैं कहूंगा पिछले कुछ सालों में उभर के आई है और इन्होंने भी काफी टीमों को टफ कंपटीशन दिया है। मतलब कंपटीशन, फुल कंपटीशन तो नहीं कहूंगा, लेकिन हाँ टफ कंपटीशन इन्होंने दिया है। और शुरुआत इनकी अगर हम बात करें तो शुरुआत बल्लेबाजी करेंगे मिशेल वैन के साथ। 11 मुकाबले 170 रन, लगभग 25 की औसत है और क्योंकि यंग है अभी तो सीखने के लिए बहुत कुछ है इनके पास।
जी बिल्कुल, यहाँ पर सीखने के लिए और ऑफ कोर्स इस टीम के लिए आपको खेलने का मौका मिल रहा है, तो मैं समझता हूँ कि आपके पास मौके भी ज़्यादा हैं कि आप अपने आप को प्रूव कर सके सही वे में और कहीं ना कहीं बढ़िया यहाँ जो है काम करके दिखा सके। इसके अलावा दीवान ले नज़र आते हैं जो कि बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस अभी तक नहीं दे पाए हैं, बहुत ज़्यादा कंसिस्टेंट भी नहीं नज़र आए, लेकिन यस इनके पास वो काबिलियत है कि शायद साथ वो देते हुए नजर आए, क्योंकि इनके कप्तान जो है वो मुझे बड़े पसंद हैं यहाँ पे।
डिवाइन लेकॉक की आपने बात करी चंदन, तो मैं आपको आंकड़ा बता दूं, बेशक आप ज्यादा परफॉर्मेंस अभी तक टीम में आने के बाद नहीं किया है, लेकिन इनका आंकड़ा गवाह है।
आ,
छह मुकाबलों में 232 रन, 46 की औसत है इनकी डोमेस्टिक Cricket के अंदर। तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि बहुत जल्दी ये टच में आ सकते हैं और अपनी टीम को तेज शुरुआत दिलाने की काबिलियत रखते हैं।
जी वही बात कि इंटरनेशनल में आके यहाँ पे बढ़िया काम करके दिखाए तो यहाँ पे कमाल होगा और ऑफ कोर्स वो कर सकते हैं। आ, इसके पीछे मैं ये क्यों कह रहा हूँ क्योंकि इनका जो कप्तान है ना erasmus, काफ़ी यहाँ पर कूल रहते हैं, समझाते हैं अपने खिलाड़ियों को बड़े अच्छे तरीके से, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। और साथ में यहाँ पर कप्तान बहुत ही कमाल के हैं यहाँ पर खिलाड़ी, क्योंकि इनके आंकड़े भी गजब हैं और ये खिलाड़ी नंबर चार की भूमिका बहुत अच्छे से निभाता है।
जी बिल्कुल, सबसे एक्सपीरियंस खिलाड़ी कहा जा सकता है इनको टीम के अंदर, जेरार्ड erasmus. इकतालीस मुकाबलों में लगभग 1000 से ऊपर रन, 36 की औसत और कहीं ना कहीं मैं कहूंगा रिस्पॉन्सिबल। और वैसे भी नंबर चार तो हम वैसे भी कहते हैं ना कि एक ऐसी ऐसी जगह है खेलने की जहां से आप अपनी टीम को बिल्डअप देते हैं स्कोरिंग पैटर्न के अंदर। तो जेरार्ड erasmus ने नंबर चार की पोजीशन को बखूबी इस समय इस्तेमाल किया हुआ है और उसको चला भी रहे हैं। अगले खिलाड़ी की अगर बात करूं तो नाम है निकोल लॉफ्टेनेंट। निकोल लॉफ्टेनेंट तेईस मुकाबले, लगभग 300 रन्स और कहीं ना कहीं इनके अंदर भी क्षमता है कि नंबर तीन पे थोड़ा सा स्ट्राइक रोटेट करना पसंद करते हैं स्टार्टिंग में, लेकिन अंत में जाके कहीं ना कहीं बड़े हिट्स भी लगा सकते हैं। तो he is a player who can be dependable.
जी सहमत हूँ आपकी बात से। अगले खिलाड़ी की तरफ चले, फ्रैंकलिन बहुत अच्छे लगते हैं मुझे यहाँ पर, क्योंकि ऑलराउंडर की भूमिका में नजर आते हैं, नंबर पाँच पे खेलते हैं। हालांकि इनको नंबर पाँच पर कई बार नहीं भी भेजा जाता है, इससे पहले इनको यहाँ पर जो है कहीं ना कहीं आप कह सकते हैं डेविड वीज़ा को भेज दिया जाता है, लेकिन यस फ्रैंकलिन एक बहुत अच्छे गेंदबाज है, because death में गेंदबाजी करते हुए नजर आते हैं और काफ़ी इस अपने पेस के साथ जो है चेंज ऑफ पेस लेकर आते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है इनके लिए। इसके अलावा यहाँ पर मैं कहूँगा जो है काफ़ी बढ़िया काम वो करके दिखा।
आपने जैन फ्रिलिंग की बात करी तो आंकड़ा बताए बिना नहीं रहा जाएगा, क्योंकि जैसे वनिंदु हसरंगा श्रीलंका की टीम के लिए कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट है। मैं आपको बता दूं जैन फ्रिलिंग ने भी वही काम करके दिखाया है अभी तक Namibia के लिए। सैंतीस मुकाबले, लगभग सत्तावन विकेट्स। वो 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 what a player is Jan Frylinck. Number पांच पे बैटिंग कर रहे हैं, बड़ी हिट्स लगाना जानते हैं और बल्लेबाजी में भी अड़तीस मुकाबलों में लगभग ढाई सौ के करीब रन बनाए हैं। तो आप इनको एक मतलब क्विक नॉक के तौर पर जानते हैं कि आए बल्ला चलाएं। और उसके अलावा जैसे कि गेंदबाजी में चंदन भाई ने बताया कि तेज गेंदबाजी करते हैं, अच्छी गेंदबाजी करते हैं, परफेक्ट लाइन एंड लेंथ के साथ करते हैं। ये गवाह है यार, इनका आंकड़ा गवाह है, मतलब सैंतीस मुकाबलों में सत्तावन विकेट्स।
जी जी कमाल है यहाँ पर ऑफकोर्स। और इसके अलावा यहाँ पर जोनाथन आपको स्मिथ भी नजर आएंगे, जो कि स्मिथ बहुत बढ़िया यहाँ पर ऑलराउंडर। ये भी देखिए इनके पास तीन ऑलराउंडर हैं जो कि काफ़ी बढ़िया काम करके दिखाते हैं। एक स्मिथ हो गए, एक फ्रैंकलिन हो गए और डेविड वीजा, जिनके बारे में हम बात कर रहे हैं।
डेविड वीज तो यार मतलब
मतलब इनको तो आई थिंक बहुत सारे लोग यहाँ पर जानते होंगे। और ऑनेस्टली बताऊँ तो यहाँ पे नमीबिया की टीम से अगर आप किसी को पूछोगे ना तो आप किस खिलाड़ी को जानते हैं तो वो नाम लेगा डेविड वीजा। इनके बारे में क्या कहेंगे यार, काफ़ी कमाल के ऑलराउंडर, बल्लेबाजी कहिए, बड़े बड़े छक्के लगाना इनके बाएं हाथ का खेल, और गेंदबाजी कहिए तो वो भी यहाँ पे करते हुए नजर आते हैं। ऊंचे लंबे कद के हैं, फायदा पूरा उठाते हैं।
देखिए ये चार नाम जो मैं आपको बता रहा हूं ना बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद रखिएगा और ऑलराउंडर्स की कैटेगरी में आप लेके जा सकते हैं। क्या जेरार्ड erasmus, एक जैन फ्रिलिंक, जोनाथन स्मिथ और डेविड वीज, ये चारों खिलाड़ी अपनी टीम के लिए क्षमता रखते हैं। और डेविड वीज के अंदर तो वो क्षमता है कि वो बड़े बड़े हिट्स लगाना जानते हैं और स्कोर को तेजी से बढ़ाना जानते हैं। उसके अलावा अगर अगले खिलाड़ी की तरफ चले, नाम है रूबेन ट्रम्पलमैन। अगेन मैं कहूँगा अच्छे गेंदबाज हैं, बीस मैचेस के अंदर लगभग बीस विकेट्स इन्होंने अपनी टीम के लिए निकाली है और गेंदबाजी के अंदर क्षमता रखते हैं।
जी हाँ, तो बढ़िया यहाँ पे काम करके वो दिखा सकते हैं। और ऑफकोर्स यहाँ पर इसके अलावा जो है आ, मैं समझता हूँ यहाँ पे ग्रीन को काफ़ी नीचे रखा गया है विकेट कीपर बल्लेबाज को, लेकिन I don't think यहाँ पर इतना नीचे आएंगे। और ऑफकोर्स वो जो तीन ऑलराउंडर आपको देख रहे हैं शायद उनसे यहाँ पर जो है ऊपर, हालांकि बैटिंग ऑर्डर पूरी तरीके से यहाँ पर जो है आ, वो तो आपको यार टॉस के बाद ही पता चलेगा।
दस नंबर तक, दस नंबर तक आपको नमीबिया में बैटिंग दिखती है।
बिल्कुल
मैं आपको बता दूं, मतलब आ, बहुत ही शानदार बैटिंग ऑर्डर है इनका।
डेप्थ है, बिल्कुल।
मैं मतलब सबसे पहली बार जब मैंने इनका मैच देखा था, मैं बोला यार ये बैटिंग ही खत्म नहीं हो रही यार, मतलब कब जो आ रहा है वो रन बना रहा है, तो उनके अंदर क्षमता है। बस थोड़ी सी कमी जो है वो शायद बॉलिंग में नजर आती है और इसी वजह से ये शायद टीम पिछड़ती हुई नजर आती है। लेकिन आने वाले समय में मैं उम्मीद कर रहा हूं कि ब्राइट फ्यूचर हो सकता है इनका। तो ये तो थी प्रेडिक्टेड इलेवन नमीबिया की, जिसके बारे में हमने आपको बताया। अब चलते हैं मुद्दे की तरफ, और मुद्दा क्या है यार, बिल्कुल फैंटेसी।
फैंटेसी की बात होगी और फैंटेसी के लिए ही तो लो, आप लोग जुड़े थे, तो जिसका इंतजार था आपको वो इंतजार अब हुए जाता है समाप्त। आपके लिए लगा देते हैं सीधे यहाँ पर ग्रैंड लीग और उस पर करेंगे चर्चा। ग्रैंड लीग में किस कॉम्बिनेशन के साथ जा सकते हैं, किन किन खिलाड़ियों के साथ आप जा सकते हैं। As a wicket keeper Kusal Mendis से बेहतर चॉइस आपके पास होंगे नहीं, because आपको पता है अभी अभी हमने जब प्रोबेबल इलेवन पे बात की तब हमने बताया कि क्या इनका फॉर्म रहा है, क्या इनके स्टैट्स रहे हैं। बल्लेबाजों की तरफ आप जाएंगे तो बनुका राजपकासा नजर आते हैं, जे स्मिथ नजर आते हैं, हालांकि ये ऑलराउंडर हैं। गेंदबाजी हालांकि थोड़ा सा आपको जो है कम करते हुए नजर आएंगे, मे बी एक दो ओवर ही करते हुए नजर आएंगे। इसके अलावा प्रथम निशंका काफी बढ़िया यहाँ पर जो है बल्लेबाजी करके दिखाते हैं, दोनों ही ओपनर यहाँ पर, और साथ में भानुका राजपक्षे जो कि नंबर चार पांच पे खेलते हैं, लेकिन ताबड़तोड़ अंदाज है इनका।
जी बिल्कुल, ये थे बल्लेबाज जिनके बारे में आपको बताया चंदन भाई ने कि ये बहुत इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं और आप इनको टीम में रख सकते हैं। लेकिन बात करूंगा अब ऑलराउंडर्स की, सबसे इंपॉर्टेंट कैटेगरी, क्योंकि यहाँ पे आप कंफ्यूज होने वाले हैं। जब मैंने आपको बताया ना पांच ऑलराउंडर्स आपके पास नमीबिया में हैं, फिर तीन ऑलराउंडर्स आपके पास श्रीलंका में भी हैं, तो आपको बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होने वाली है। लेकिन जब बात ग्रैंड लीग की आती है तो मैं यहाँ पे कहूँगा कि आप डिसिल्वा के साथ जाइए, डेविड वीस को रखिए, क्योंकि he is a kind of player जो कि आपको विकेट्स निकाल के दे सकते हैं और बैटिंग भी इनको ऊपर प्रमोट कर दिया जाता है जब ओवर्स कम रह जाते हैं। और वनिंदु हसरंगा तो है ही यार, मतलब चार ओवर्स इनके बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और आप इन पे कहीं ना कहीं ट्रस्टेबल गेंदबाज के तौर पे आप इनको देख सकते हैं, क्योंकि मिनिमम दो विकेट्स ऑन एन एवरेज इन्होंने हर मुकाबले में लिए। मैंने आपको बताया ना कि 40 मुकाबलों में लगभग 80 विकेट्स लिए हैं, तो आप इमेजिन कर लीजिए कि हर मैच में मिनिमम दो विकेट्स तो ये लेते ही लेते हैं। उसके अलावा जैन फ्रिलिंग पे भी आप भरोसा दिखा सकते हैं और साथ ही वाइस कैप्टनसी चॉइस है हमारी जैन फ्रिलिंग, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको आंकड़ा बताया था जैन फ्रिलिंग का, अड़तीस मुकाबलों में लगभग सत्तावन विकेट्स इन्होंने निकाली है और बल्ले से भी इनका कॉन्ट्रीब्यूशन काफी शानदार रहा है, तो आप इनको वाइस कैप्टनसी के तौर पे देख सकते हैं। वहीं अगर डिसिल्वा की बात की जाए <clears throat> तो he is also kind of player जिन पे क्योंकि नंबर तीन पे बैटिंग करने आ रहे हैं श्रीलंका के लिए और फिर गेंदबाजी भी कर रहे हैं, तो इनके अंदर भी क्षमता है कि आपको आपकी टीम को टॉप पे ले जा सकते हैं, तो आप इन पे भी कप्तानी भरोसा दिखा सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों आपको बता दूं, देखिए ये जो टीम हमने बनाई है ये बिल्कुल हमारी जो है पुराने आंकड़ों को देखते हुए और रीसेंट फॉर्म को देखते हुए बनाई है। टॉस के बाद ज़रूर कुछ ना कुछ बदलाव हो सकता है, अगर कुछ बदलाव हुआ तो आपको हमारे Telegram Channel पर अपडेट फौरन मिल जाएगी टॉस के बाद, तो आप Telegram Channel पर जरूर जुड़िएगा। Telegram Channel का लिंक आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दिया गया है, उस पर आप क्लिक करेंगे, हमारे साथ जुड़ जाएंगे। Final team update, final toss update, playing eleven सब कुछ आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दी जाती है, तो जरूर जुड़िएगा टेलीग्राम पे। और अब चलते हैं बॉलिंग की तरफ।
जी हाँ, गेंदबाजों की तरफ लेकर चलूँ तो दुष्मंता चमीरा ग्रैंड लीग में यहाँ पे ज़रूर आप रख सकते हैं, because जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में ही कहा कि यार शायद उतने यहाँ पर कॉन्फिडेंट नहीं होंगे, आ, लेकिन यस हैं तो यहाँ पर दुष्मंता चमीरा ही ना, नाम तो आपका वही है जो यार पहले हुआ करता था और जो खौफ आपका हुआ करता था बल्लेबाजों में वो तो अभी भी है यार। इसके अलावा स्कॉट्स को रखिएगा because कहीं ना कहीं यहाँ पर आ, मुझे लगता है कि नमीबिया की टीम से सबसे ज़्यादा भरोसेमंद गेंदबाज, क्योंकि विकेट्स इनको लेना आता है और आ, हाल ही में फॉर्म जो है यहाँ पर इनका ठीक ठाक ही रहा है। हालांकि टी ट्वेंटी बहुत ज़्यादा इन्होंने हाल ही में नहीं खेला है, लेकिन पीएनजी के खिलाफ जो ओडीआई थी उसमें मात्र 21 रन देकर तीन विकेट लेते हुए नजर आए थे। महीश तीक्षणा, इनको भी आप रख सकते हैं, स्पिन बढ़िया यहाँ पे काम करके दिखाते हैं और इनको इसलिए भी क्योंकि यार कभी कभी जो है यहाँ पर पावर प्ले में गेंदबाजी करते हुए नजर आ जाते हैं।
जी बिल्कुल, Maheesh Theekshana is also a trustable bowler, आपको विकेट्स निकाल के देने की क्षमता इनके अंदर भी है और खासतौर पे पावर प्ले के अंदर जब बात आती है, मुझे याद है Namibia के खिलाफ जब पिछला पिछले साल उन्होंने मुकाबला खेला था तो वहां पे भी दो विकेट जल्दी जल्दी निकालने में मदद की थी यहाँ पे श्रीलंका की टीम की। चलिए ऑन that note, ये तो थी ग्रैंड लीग कॉम्बिनेशन की बात। अगर कप्तान ऑल्टरनेट सजेशन देना चाहें चंदन भाई तो किसको देंगे आप?
जी देखिए, मैं समझता हूँ कि यहाँ पे आप ऑफ कोर्स कप्तान के तौर पे अगर आपको रिस्क लेना है तो प्रथम निशंका पे ले लीजिए इन ग्रैंड लीग, क्योंकि उनके ऊपर बहुत ज़्यादा लोग रिस्क नहीं लेंगे। और I think vice captain के लिए अगर आपको और रिस्क लेना है तो मैं कहूँगा कि I think यहाँ पर नमीबिया के खिलाड़ियों से ज़्यादा लोग नहीं जाएंगे, तो मैं यहाँ पर उस पर ज़्यादा रिस्क नहीं लूँगा और फ्रैंकलिन के साथ जाऊँगा because death में गेंदबाजी करते हैं, विकेट्स निकालना इनको आता है।
चलिए ये तो थी ग्रैंड लीग कॉम्बिनेशन की बात। अब चलते हैं स्मॉल लीग टीम की तरफ, जो कि आपको यहाँ पे शुरुआत करते हुए विकेट कीपर में नजर आएंगे kusal mendis, हमेशा की तरह ट्रस्टेबल है और ओपन करते हैं टीम के लिए, तो आपको रन्स बना के दे ही देते हैं। बैटिंग के अंदर अगर मैं बात करूं तो आप भानुका राजपक्षा के साथ जा सकते हैं, निसंका को आप टीम में ले सकते हैं और उसके अलावा erasmus को आप टीम में रख सकते हैं। ये तीनों बल्लेबाज शुरुआती ओवर्स के अंदर काफ़ी रन बनाने की क्षमता रखते हैं और इनके अंदर काबिलियत भी है कि इनिंग्स को बिल्डअप करना ये जानते हैं।
जी। जी बिल्कुल सहमत हूँ आपकी बात से यहाँ पर और, और आगे भी यहाँ पर बढ़िया काम करके दिखा सकते हैं बिकॉज जब आप टॉप ऑर्डर में खेलते हैं और टेक्निकली साउंड बैट्समैन है और काफ़ी अच्छा फॉर्म भी आपका चल रहा है तो आई थिंक वो कॉन्फिडेंस आपके पीछे होता है और अगर आपके पीछे कॉन्फिडेंस है ना तो फिर इंटरनेशनल Cricket में आप कुछ भी कर सकते हैं। बहरहाल यहाँ पर ऑलराउंडर्स की तरफ अगर आपको लेकर चलूँ तो यहाँ पर धनंजय डी सिल्वा नजर आते हैं जो कि नंबर तीन पर खेलते हुए नजर आएंगे, तो ऑफकोर्स यहाँ पर टीम में बनना इनका बनता है बिकॉज एक दो ओवर भी करते हुए नजर आएंगे। हालांकि इनको मैंने देखा है पहले यहाँ पर जो है चार चार ओवर की गेंदबाजी करते थे, लेकिन उसके बाद टीम से जब से बाहर गए और वापस जब से आए तब इनको कप्तान बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करते, कम से कम दो तीन ओवर ही यहाँ पे करवाते हैं। बहरहाल इसके अलावा वनिंदु हसरंगा बताने की जरूरत नहीं कि आपको स्मॉल लीग में यहाँ पर कितने सेफ रहने वाले हैं बिकॉज उनके आंकड़े अभी हमने थोड़ी देर पहले आपको बताया था, लेकिन यहाँ पर डेविड वीजा को भी जरूर यहाँ पर आप वाइस कैप्टन बना सकते हैं बिकॉज कहीं ना कहीं बहुत अच्छे ऑलराउंडर, बड़े बड़े छक्के लगाने इनको आते हैं, विकेट्स लेने इनको आते हैं, तो यहाँ पर इनको भी आप रख सकते हैं, लेकिन साथ में फ्रैंकलिन को भी जरूर रखिए। तो ये चार ऑलराउंडर बहुत महत्वपूर्ण और इन चारों ऑलराउंडर्स को आप पर रखेंगे, चाहे वो ग्रैंड लीग हो या फिर स्मॉल लीग।
जी बिल्कुल, ये तो था ये ऑलराउंडर्स कैटेगरी की बात। अब बॉलिंग की तरफ अगर आए तो दुष्मांता चमीरा, शॉल्ट्स और उसके साथ साथ थिक्साना, अगेन यही तीन गेंदबाजों पे भरोसा दिखाया जा सकता है। विकेट टेकिंग बॉलर्स हैं और आपको आपकी टीम को आगे की तरफ ले जा सकते हैं। तो ये था स्मॉल लीग कॉम्बिनेशंस की बात। अब उम्मीद करूंगा कि आपने हमारे इस छोटी सी वीडियो के अंदर जो हमने मैच प्रीव्यू करने की कोशिश करी, ग्राउंड कंडीशंस के बारे में बताया, दोनों टीमों की प्रेडिक्टेड इलेवन के बारे में बताया और आपको दिया है फैंटेसी डोज, पसंद आया होगा। अपना प्यार इसी तरह दिखाते रहे। वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और टेलीग्राम चैनल का हिस्सा बनिएगा क्योंकि इसकी फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे ही मिलेगी टॉस के बाद। तो जल्दी से जाइए टेलीग्राम चैनल पे जुड़ जाइए जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। अब आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो के साथ, जब तक अपना ख्याल रखें। Stay healthy, stay safe, stay together. Thank you very much.